लोगों के जो एक्सपीरियंस हैं, चाहे वो बोरोसिफ को लेकर के, मैं और भी आपका परिचय कराता हूं। जैसे ये बाम है, बाम हमारा लगभग आधे रेट पर मिलता है, लगभग आधे रेट पे। अब दूसरी भी एक बड़ी बाम की कंपनी है, वो क्योंकि देसी कंपनी है इसलिए उसके बारे में मैं कोई भी टिप्पणी नहीं करूंगा। लेकिन देसी लोगों में भी चाहे बाम हो, चाहे च्यवनप्राश हो, चाहे हनी हो, इतनी लूट मचाई अपनी देसी कंपनियों ने भी, वो ठीक नहीं। अब जैसे बाम है, छोटे पैक में करीब डबल का अंतर है, माने डबल दुगना मूल्य पर वो बेचते हैं, और ये बड़े पैक में भी जो है चालीस और साठ का अंतर है। ये ऐसी सूंघने मात्र से सर्दी दूर होती है। तो सर्दी, जुकाम, कफ, एलर्जी, किसी को बहुत ज़्यादा सर्दी हो जाती है तो नाक से लेकर के गले तक हम इसकी मसाज करा देते हैं। ऐसे लिया और इस तरह से लेकर के यह नाक पे लगाया, यह गले में लगा दिया, तो कितनी भयंकर सर्दी, कफ, कोल्ड, जुकाम हो, एकदम ठीक। सिर दर्द एकदम ठीक। माने इसमें तो इंस्टेंट रिलीफ है, ऐसा नहीं कि इसमें कोई वक्त लगेगा। किसी को घुटनों में दर्द होता है, कमर में दर्द होता है, कहीं पर भी दर्द है, सिर में दर्द, जोड़ों में दर्द, घुटनों में दर्द, सब दर्दों में एक तरह से ये रामबाण है। हमने इसका एड कैंपेन भी इस बार चलाया, क्योंकि बाम के नाम पर बहुत एड कैंपेन चला करते थे, तो हमने कहा कि चलो लोगों को पता तो लगे कि पतंजलि का जो बाम है वो ज़बरदस्त असरकारी है। और जो है ये हम करीब करीब पिछले 30-35 सालों से हमने अपने गुरु से ये नुस्खा लिया था कि बाम का अलग अलग सबका फार्मूलेशन है, अलग अलग बाम बनते रहे हैं देश के अंदर, लेकिन ये अद्भुत लाभ है, अद्भुत इसका। तो आप इसका इस्तेमाल करके देखिए, आपको खुद पता लगेगा। और जो है ये हमने लिप बाम, ये भी अद्भुत है। होठ फटने के लिए हमने एक तो घरेलू उपाय आपको बताया कि सरसों का तेल या तिल का तेल, आप लोगों की जानकारी के लिए, हाँ स्किन के ऊपर सबसे अच्छा होता है तिल के तेल से मसाज करें। अभी तिल का तो तेल भी हमने लॉन्च किया पतंजलि से, जो कि हंड्रेड परसेंट प्योर है, नहीं तो तिल के तेल में सबसे ज़्यादा मिलावट होती है। सबसे ज़्यादा मिलावट होने वाले तेलों में एक तो तिल का तेल, दूसरा सरसों का तेल। बाकी भी तेलों में मिलावट करते हैं, जो भी महंगे तेल होते हैं उसमें पाम ऑयल मिला देते हैं, क्योंकि पाम ऑयल चालीस रुपए के आसपास होता है और बाकी तेल बहुत महंगे होते हैं, जैसे सरसों का तेल लगभग सवा सौ रुपये का होता है। ऐसे ही मूंगफली का तेल वो भी महंगा होता है, सोयाबीन का भी तेल अपेक्षाकृत महंगा होता है, तो लोग इसमें पाम ऑयल मिला देते हैं। लेकिन दो तेल जिसमें सबसे ज़्यादा मिलावट करते हैं लोग, सरसों का तेल और तिल का तेल। तो सरसों या तिल के तेल से आप मसाज कर सकते हैं। सरसों का तिल का तेल आप नाभि में लगा सकते हैं, और वैसे गाय का घी भी नाभि में लगा सकते हैं, उससे होठ नहीं फटते हैं। लेकिन होठ फटने वाली बीमारी, और कईयों के तो हालात ये हो जाते हैं कि होठों से भी खून आने लगता है। तो होठों से भी खून आता है तो ठीक है, ये लगाने में बहुत ईजी है। जैसे आप देख रहे हैं मेरे हाथ में ये, तो इसमें जब ऐसे आप करते हैं तो इसमें से अपने आप ही अंदर से निकल आता है थोड़ा सा, तो निकलेगा ऐसे, देखो ये निकल आया ये, तो ये इस तरह से ये थोड़ा थोड़ा करके निकलता है। तो आपको जानकारी के लिए मैंने ये थोड़ा सा ज़्यादा निकाल के दिखाया। तो ऐसे जब इसको दबाएंगे तो ऐसे ही निकलेगा, और ऐसे थोड़ा सा दबाया और होठों के ऊपर ऐसे लगा दिया। ये इसका शेप भी ऐसा है कि होठों पर एकदम फिट हो जाता है, तो ऐसे इसको लगा लिया। इसमें स्ट्रॉबेरी का फ्लेवर भी है, तो आपको लगाने में भी अच्छा फील होता है। और किसी किसी को तो इतनी ज़्यादा होठ फटते हैं कि जो हमने घरेलू उपाय बताया कि आप सरसों का तेल, तिल का तेल या गाय का घी नाभि में लगा लें, पतंजलि गाय का शुद्ध घी होता है, उसके बावजूद उनको दिन में पाँच दस बार ये लगाना पड़ता है, ये हालात रहती है। तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो है स्ट्रॉबेरी के फ्लेवर के साथ में आपको हमने लिप बाम बताया, बहुत ज़बरदस्त इसका इफेक्ट है। और मैं आपको एक ख़ास बात कहना चाहता हूँ कि जिनको भी ये तकलीफ है आप उनको भी बताइए, क्योंकि करोड़ों लोगों को भ्रमित किया हुआ विदेशी कंपनियों ने, करीब पचास लाख करोड़ रुपए की अर्थव्यवस्था पर कब्जा किया हुआ है रॉयल्टी के नाम पर, और बाहर से कुछ ऐसे जो है सीक्रेट फार्मूलेशन कि ऐसा बोलते हैं कि हमारा ये सीक्रेट फार्मूलेशन है, उसके नाम पर रॉयल्टी, सीक्रेट फार्मूलेशन और प्रॉफिट के नाम पर हर साल एक एक कंपनी हजारों करोड़ और कुल मिलाकर के लाखों करोड़ रुपए, करीब करीब दस से बीस लाख करोड़ रुपए ये विदेशी कंपनी हर साल देश का लूट करके लेके जाती है। दस से बीस लाख करोड़ रुपए, आप सोच सकते हैं कितनी बड़ी लूट इन विदेशी कंपनियों के द्वारा हो रही है। इसलिए मैं बार-बार कहता हूं, देश को इन विदेशी कंपनियों की आर्थिक लूट और गुलामी से बचाइए और देश को आर्थिक आजादी दिलाइए।